Good morning everyone, how are you? You are safe and fine. Okay, तो हम बात कर लेते हैं, हमारा जो टॉपिक होगा आज का वो होगा एनिमल बिहेवियर, या फिर उसे बोलते हैं हम एथोलॉजी। इथोलॉजी क्या होता है? The scientific study of animal behaviour. ठीक है, उसमें कौन सी कंडीशन आ जाएगी, नेचुरल कंडीशन, व्यूइंग बिहेवियर, उन सब की बात हम आज करने वाले हैं। और इससे पहले आपको मैं एक इन्फॉर्मेशन देने वाली हूँ कि जो हमारी वैकेंसी है वो जुलाई या सितंबर में आ जाएगी। ठीक है, तो आपको यहाँ पे प्रिपरेशन अपनी कंटिन्यू रखनी है। कोई भी प्रिपरेशन के जो टाइम हमारा उसमें कोई गैप नहीं देना है। और आज का जो हमारा थॉट रहेगा वो है, कभी मायूसी मिले तो उसे स्वीकार करो। कभी मायूसी अगर मिल जाए तो उसे स्वीकार करो, लेकिन अनंत उम्मीद को कभी मत खो। ठीक है, हम बात कर लेते हैं, आज हमारा टॉपिक रहेगा एनिमल बिहेवियर और इथोलॉजी से। तो एनिमल बिहेवियर की बात कर लेते हैं। तो कॉमनली जो हमारा एनिमल बिहेवियर है ये दो टाइप का होता है। First is innate behaviour and second is learn behaviour. कुछ जो हम बिहेवियर हमारा वो हम सीखते हैं, हमारे इन्वायरमेंट से सीखते हैं, हम चीज़ों को आपस में ऑब्जर्वेशन करके सीखते हैं, एनालाइज करके सीखते हैं। जहाँ जिस इन्वायरमेंट में हम रह रहे हैं उसके अकॉर्डिंग क्या कर लेते हैं, हम अपने आप को अडेप्टेशन कर लेते हैं और उन्हीं जो समथिंग हमारे एरिया में जो भी होगा उसको हम फॉलो करने की कोशिश करते हैं। ठीक है, तो हमें कुछ तो जो हमारा बिहेवियर लर्न टाइप का और कुछ क्या इनेट है। जैसे एग्जाम्पल के थ्रू जब जो चाइल्ड है हमारा वो क्राइंग करता है, ठीक है, तो वो क्या इनेट बिहेवियर है, उसको सिखाया नहीं गया कि तुम रो, ठीक है, बट वो कभी खुश होता और कभी क्राइंग करता, कभी हैप्पीली वो अपना जो इमोशनल और ये बिहेवियर जो शो करता है, एक्सप्रेशन जो शो करता है, वो उसको ये सिखाया नहीं गया, वो क्या है, इनेट है। जबकि जो हमारा और डक्स वगैरह हैं उनका भी वो क्या इनेट बिहेवियर ही है। ठीक है, डक्स हैं वो क्या करती हैं, एक अपनी जो मदर है उसको क्या कर लेती हैं, फॉलो कर लेती हैं। तो हम इनेट के भी टाइप देखेंगे, डिफरेंट डिफरेंट टाइप का होता है। और ये एनिमल का आपको क्या करना है, इसमें आपको एग्जांपल के थ्रू पूछ लिया जाएगा कि सन फिश है वो कौन सा बिहेवियर शो करती है। आपको डेफिनेशन में कम ही क्वेश्चन आने की यहाँ पे चांस बन जाते हैं। उसके अलावा यहाँ पे कौन से क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, बेसिकली यहाँ पे जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो वो क्वेश्चन होते हैं जो एग्जाम्पल के थ्रू आपको याद करवाए जाएंगे यहाँ पे। तो हम स्लाइड के थ्रू आगे बढ़ते हैं। स्लाइड में हम आगे बढ़े उससे पहले आपको कुछ बेसिक टर्म है जो आपको याद रखनी है।
ठीक है तो फर्स्ट बेसिक टर्म हमारी हो जाएगी रेनफोर्समेंट, एक reward for making the proper response. ठीक है, वो हमने कुछ उसको क्या किया, रिवार्ड दिया, यानी कि आपको एग्जांपल के थ्रू बताती हूँ। कोई चाइल्ड था, छोटा चाइल्ड है, उसको हमने चॉकलेट दी, ठीक है, तो वो अपना रिस्पॉन्स शो कर रहा है या नहीं, वो क्या होता है, रेनफोर्समेंट होता। सेकंड होता है reasoning, the ability the respond correctly to stimulus the first time that a new situation is presented. और third is intelligence, the ability to learn to adjust successfully to certain situations, both short term and long term memory are part of intelligence. कि वो हमारी जो सोचने की या एबिलिटी हमारे अंदर जो सक्सेसफुली क्या करे, कोई सिचुएशन को हैंडल कर ले, उसके अलावा हमारी जो मेमोरी में वो क्या हो जाए, फिट हो जाए, या फिर शॉर्ट मेमोरी भी टू टाइप की होती है, शॉर्ट टर्म या लॉन्ग टर्म। ठीक है, तो हमारी मेमोरी में वो कुछ टाइम के लिए, ज़्यादा टाइम के लिए फिट हो रही है, तो वो क्या होगी, हमारी इंटेलिजेंस होगी। तो ये टर्म हमने बेसिक देख ली है। अब आगे नेक्स्ट बढ़ते हैं। अब एक हो जाता हमारा फीडिंग बिहेवियर। ठीक है, एग्जाम्पल हमने सनफिश का लिया है यहाँ पे। Provide predator with prey of different size and different densities. Fish respond by foraging optimally, taking the most energetically rich prey under the appropriate condition. तो ये एग्जाम्पल है फीडिंग बिहेवियर में sunfish. Exhibited by animals when eating and drinking, ingestive behavior. Example of feeding behavior. Ingestive जो बिहेवियर है वो फीडिंग बिहेवियर का ही एग्जाम्पल, यानी कि मैं आपको हिंदी लैंग्वेज में सिंपली आपको एक्सप्लेन करती हूँ। जो सन फिशेज होते हैं ना, और जो सन बर्ड्स वगैरह, बर्ड्स का एग्जाम्पल यहाँ पे ले लेते हैं हम। यहाँ पे तो अलग लिख रखा है, लेकिन मैं आपको इजीली बताती हूँ। उसमें क्या होता है, सन बर्ड है अपना जो एनर्जी है वो जितनी एनर्जी, यानी कि सेवन हंड्रेड कैलोरी हमने एक्सेप्ट कर ली, उसकी जो कैलोरी है दिन की, वो क्या करता है पर डे, और सेवन हंड्रेड कैलोरी वो क्या करता है अपना बना लेता सन बर्ड। बट वो सिक्स एटीन किलो कैलोरी है वो अपने प्रोटेक्शन में और इन्वायरमेंट को प्रोटेक्ट रखने में अदर कंडीशन में क्या कर देता है, स्पेंड कर देता। Only twenty to fifty percent जो एनर्जी है वो अपने लाइफ के लिए या अपने को लिविंग रखने के लिए वो यूज करता, वो होता है फीडिंग बिहेवियर। यानी कि मैक्सिमम पार्ट है अपना वो क्या कर देता है, प्रोटेक्शन में ही स्पेंड कर देता है, यानी खर्च कर देता है। अदर एग्जाम्पल की बात करती हूँ मैं, तो अदर एग्जाम्पल हमारा हो जाता है जो स्क्वायरल्स हैं, गिलहरी जिसको हिंदी में बोलते हैं, वो क्या करती हैं अपना जो प्रोटेक्शन है वो क्या करती हैं, अपनी जो फैमिली है या फिर उनकी जो कम्युनिटी है उनकी प्रोटेक्शन के लिए और अपनी क्या कर देती हैं वो लाइफ फूड भी क्या कर देती हैं, ख़त्म कर देती हैं, क्योंकि उनको क्या है प्रोटेक्शन करना होता है। इसमें कुछ स्क्वायरल्स वगैरह क्या करती हैं फ़ूड को क्या करती हैं ईटिंग करती हैं और अदर क्या करती हैं, उनमें से एक या दो है वो क्या करती हैं प्रोटेक्शन की तरह काम करती हैं। यहाँ पे कैटल ग्रेज की बात करें तो four nine horse per day काम कर रहा है रूमिनेट में four nine horse per day काम करते हैं। उनका भी कुछ पार्ट ही वो खा पाते हैं, ठीक है। सीप एंड गोट्स की ग्रेजिंग की बात हो रही है, उसके बाद कैटल की यहाँ पे अलग अलग एग्जांपल दे रखे हैं कि कितने माइल एनर्जी वो सेव कर लेते हैं और कितना उनका ऐसे ही वेस्ट हो जाता है, कुछ उनके एक्सटर्नल बॉडी मूवमेंट और अगर वगैरह वगैरह, अगर जो एक्स्ट्रा मटेरियल है वो खर्च हो जाता है उनका, जो प्रोटेक्शन करते हैं इन्वायरमेंट का, अगर कम्युनिटी का क्या करते हैं वो कंट्रोल करते हैं तो। अब हम बात करेंगे कि हमारे जो ह्यूमन रिस्पॉन्स है वो कैसे एक्सटर्नल और इंटरनल स्टिमुलस अगर हमें सिचुएशन के अकॉर्डिंग मिले तो वो क्या क्या रिस्पॉन्स कर सकता है। ह्यूमन में रिस्पॉन्स बताएँगे हम कि एक्सटर्नल जो इंटरनल हमें स्टिमुलस मिलेंगे तो हमारे क्या क्या सिचुएशन होंगी। ये है टाइप ऑफ़ ह्यूमन बिहेवियर जिसमें अलग अलग टाइप दे रखे हैं आपको। Physical behaviour political behaviour economic behaviour social behaviour और इंडिविजुअल बिहेवियर। जब फ़िज़िकल बिहेवियर की बात करें तो उसमें फिजिक्स, biology और केमिस्ट्री से रिलेटेड जो भी बिहेवियर हमारा और वो होगा, वो क्या होगा, फ़िज़िकल। पॉलिटिक्स साइंस से रिलेटेड होगा वो पॉलिटिकल होगा बिहेवियर, इकोनॉमिक्स से रिलेटेड इकोनॉमिक और सोशल बिहेवियर ये होता है सोशियोलॉजी, यानी कि हमारे समाज में हम किसका मतलब समाज के लोगों के प्रति क्या योगदान दे रहे हैं, वो क्या होगा हमारा सोशल बिहेवियर। जो इंसेक्ट वगैरह उनमें कम्युनिटी बहुत अच्छी पाई जाती है, इसलिए कम्युनिटी में तो रहते हैं और एक दूसरे की हेल्प करते हैं। इंडिविजुअल बिहेवियर है वो साइकोलॉजी बिहेवियर होता है, खुद का है बिहेवियर, वो इंसान है वो अपना माइंड कैसे रखता है, वो कैसे सोचता है और किस प्रकार से अपना वो वर्क है वो कंप्लीट करता है और किस एरिया से वो थिंकिंग करता है, ये सब किसमें आ जाएँगे, साइकोलॉजी में आ जाएँगे। पर्टिकुलरली ह्यूमन की बात हो रही है यहाँ पे। ये हमारा फ्यूचर ऑफ़ बिहेवियर साइकोलॉजी। हमने क्या किया, एक तो लर्निंग करवाई एसोसिएशन के थ्रू, दूसरी हमने रिवार्ड और पनिशमेंट दिया और थर्ड है एवर्जन थेरेपी। अब सेकंड की बात कर लेते हैं, रिवार्ड और पनिशमेंट में क्या हो जाता है, अगर कुछ बच्चे ने अच्छा काम किया तो उसको क्या करेंगे हम, जैसे कोई चाइल्ड है, ठीक है, हमें करना नहीं चाहिए बट ये हम एक्सपेरिमेंट के थ्रू आपको समझा रहे हैं कि किसी बच्चे ने अच्छे मार्क्स अपने एग्जाम में स्कोर किए तो उसको क्या दिया हमने, एक चॉकलेट दी, पेन दिया, ये क्या रिवार्ड है। अगर उसी बच्चे का एग्जाम में परफॉर्मेंस कम आया तो उसको हम क्या करेंगे, पनिशमेंट देंगे। तो ये क्या हमारा रिवार्ड और बैक पनिशमेंट का ये क्या थ्योरी है। ये अलग अलग पोस्चर के थ्रू ह्यूमन बिहेवियर को हमने यहाँ पे दर्शाया गया है।
जब ह्यूमन बिहेवियर में हैप्पीनेस होगा तो उसका पोस्चर कैसा दिखाई देगा, और ये सब इथियोलॉजी में पोस्चर पढ़ते हैं। ये डॉग्स वगैरह एनिमल्स में भी पोस्चर होते हैं, वैसे ही ह्यूमन में होते हैं। जब इरिटेशन कंडीशन हो तब क्या होगा, फियर की कंडीशन हो, एंजाइटी, स्ट्रेसफुल, हैप्पीनेस और ये सब इंजॉयफुल, ये सब क्या पोस्चर है जिसके थ्रू हम ह्यूमन की कंडीशन बता सकते हैं, उसमें फियर है या फिर वो हैप्पी है या other. Which theory best explanation human behaviour? First theory psychoanalytic theory, second is humanistic theory, third is Eastern native cultures, second is behaviour theory and social learning theory और last and is trait type theory. तो इन सब की बात करेंगे। ट्रेट टाइप थ्योरी और सोशल है, ये इंसेक्ट वगैरह मिलती हैं। बिहेवियर है वो ह्यूमन में भी मिलेगा, एनिमल में भी मिलेगा, अदर्स जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म सब में बिहेवियर होता है, वो अपनी कम्युनिटी पे और अपने लेवल पे डिफरेंट डिफरेंट टाइप का हो जाता है। This is type of basic emotions. First is happiness. ये जो पोस्चर है वो सैडनेस का दिखा रखा, किसी में फियर है, किसी में डिस्गस्ट, एंगर है और सरप्राइज। ये three type of behaviour learning. First is classical condition, second is operant condition और थर्ड is observational condition या observational learning. First is a natural stimulate is associate with the natural response. ये किसने दिया? पावलोव ने दिया था क्लासिकल कंडीशन, और डॉग पे उसने एक्सपेरिमेंट किया था और उसको खाना दिया, ठीक है। सेकंड बार उसको क्या किया, बेल बजाई फिर खाना दिया, और थर्ड टाइम क्या किया, उसको रिंग बजाई बट खाना ही नहीं दिया, तो भी उसका सलाइवा का सिक्रेशन होता। ये एक्सपेरिमेंट हम घर पे भी कर सकते हैं। हम जितने भी और क्या करते हैं, एनिमल्स रखते हैं, वो डॉगी हो, केट हो या कोई भी हो, ठीक है, उसको हम अगर ऐसे टाइम बना के उसको कुछ उसका फेवरेट खिलाएँगे, ठीक है, तो उसमें क्या हो जाएगा ऑटोमेटिकली, और उसमें अंदर से क्या होगा, सलाइवा का सिक्रेशन होगा। ये एक्सपेरिमेंट हम कर सकते हैं, खुद पे भी कर सकते हैं। हम अगर कोई टाइम डिसाइड कर लें तो उस टाइम पे हम वो नहीं करेंगे तो हमें क्या हो जाएगा, हमारे बायोलॉजिकल क्लॉक इसी प्रकार से फिट हो जाती है कि हमें उसके लिए क्या करती है वो फिर मोटिवेशन या फिर हम कह सकते हैं स्टिमुलेट क्रिएट करवाती। ऑपरेंट कंडीशन में क्या किया, ए रिस्पॉन्स is increase और डिक्रीज ड्यू टू रेनफोर्समेंट और पनिशमेंट। की रिस्पॉन्स है वो इंक्रीज भी हो सकता है, डिक्रीज भी हो सकता है, वो डिपेंड करता है कि उसको पनिशमेंट मिला है या रेनफोर्समेंट मिला है। थर्ड is observational learning में क्या होगा, learning occurs through observation and imitation of others. ये ऑब्जर्वेशन है वो लर्निंग हमारी खुद की है, सबका ऑब्जर्वेशन जो लर्निंग पावर है और जो थिंकिंग है उसका वे है वो सबका क्या डिफरेंट है, सब में सेम नहीं हो सकता ये। तो आपको क्या करना है, ये पावलोव का लॉ है और ये दो चार जो कंडीशन वगैरह लर्निंग है, इनके एग्जाम्पल और जो जिस जिस साइंटिस्ट ने इनका नाम दिया इसको, और ये याद रखना आपको। तो यहाँ पे हमारा जो ये जो बिहेवियर टाइप है वो कंप्लीट हो गया है। उसके अलावा मैं आपको कुछ इम्पोर्टेंट यहाँ पे बातें बता देती हूँ। जो इनेट बिहेवियर है वो क्या होता है, इनहेरिटेंट होता है, और जो लर्न है जो हम बाद में सीखते हैं, जैसे हम बोलना सीखते हैं, चलना सीखते हैं, पढ़ना लिखना, ठीक है, ये सब हम बाद में सीखते हैं, और कुछ बिहेवियर हमारा वो ही हो जाता है। उसके अलावा हम फीडिंग करते हैं, ओके, फीडिंग करते हैं और अदर भी मूवमेंट कर रहे हैं, वो हमारा क्या है एक प्रकार का एक और आ जाता है हमारा रिप्रोडक्टिव बिहेवियर। रिप्रोडक्टिव बिहेवियर में क्या होता है, इसमें मेल और फीमेल में एक्स्ट्रा करेक्टर होते हैं, या तो मेल में करेक्टर मान लो या फिर फीमेल में, जो उनको क्या करते हैं रिप्रोडक्शन में तो हेल्प कर देते हैं, पर उनकी जो लाइफ स्टाइल है उनको ये क्या करते हैं हार्म। जैसे हमारा क्या होता है, पिकॉक है, पिकॉक में जो फेंस फिन्स वगैरह होते हैं उसके भारी फिन्स होते हैं, तो ये रिप्रोडक्शन में तो हेल्प कर रही है, लेकिन इसको ये फ्लाइंग करता है तो उसमें क्या आती है, प्रॉब्लम आती है। तो कुछ इसके क्या है बेनिफिट है, तो कुछ क्या है इसके नुकसान भी है, यानी कि एक डिक्रीज होगा तो दूसरा इंक्रीज होगा इसमें। इसके अलावा इसमें आ जाता है बिहेवियर में किन सिलेक्शन। किन सिलेक्शन है जिसे हम इंसेक्ट में मिलता है किन सिलेक्शन, और किन सिलेक्शन के अलावा हमारा हो जाता है किन सिलेक्शन है इंसेक्ट में एक रिप्रोडक्टिव अल्ट्रुइज्म है। रिप्रोडक्टिव अल्ट्रुइज्म में क्या होता है, खुद का हम क्या करते हैं, R B greater than C A, तो इसका फॉर्मूला है। और किन सिलेक्शन में तो हम क्या करते हैं, नियर बाई अपने जो खून या फिर हम ब्लड रिलेशन है उनकी मदद करते हैं, उसमें भी सिस्टर सिस्टर का देखा गया वो सेवेंटी फाइव परसेंट है। और सोशल जो अगर आ जाए सोशल बिहेवियर उसमें आपको दे दे इंसेक्ट है बर्ड्स वगैरह, तो इंसेक्ट में सबसे ज़्यादा मिलता है सोशल ग्रूमिंग। सोशल बिहेवियर में सोशल ग्रूमिंग वगैरह हो जाती है। और उसके अलावा क्या क्या है, फीडिंग लर्निंग तो हमने देख लिया, रिप्रोडक्शन में भी हेल्प कर रहा। वैसे एग्जांपल आप याद रख सकते हो, इतना कुछ हार्ड नहीं है। तो ये हमारा बिहेवियर का पोर्शन है वो कंप्लीट हो चुका है। अब मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए आपको या क्या करना है, यहाँ पे लर्न करना है और इस वीडियो को अच्छे से देखना, लाइक करना, शेयर करना, अपने दोस्तों के साथ क्या करना, शेयर करना है। और वीडियो को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि जब भी ये वीडियो अपलोड हो तो आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन प्राप्त हो जाए। अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।